Well hello friends this is DIPALI RANA and welcome to Virtual VOYAGE। आज डिस्कस करेंगे ईवीएस यानी पर्यावरण अध्ययन से जुड़े हुए ImportantTopics को, जो आपको हेल्प करेंगे आपके एग्जाम में कम से कम चार से पाँच मार्क्स गेन करवाने में। और ये टॉपिक सिर्फ ईवीएस के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, उतने ही इंपॉर्टेंट और उतने ही हेल्प करेंगे आपके अदर सब्जेक्ट्स में भी। फ्रेंड्स, मैं इससे पहले ईवीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवा चुकी हूँ। अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियोस नहीं देखी है तो उन वीडियोस को भी ज़रूर देख लेना। मैं ऊपर आई बटन में भी पॉपअप कर दूंगी और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक प्रोवाइड कर दूंगी। तो फ्रेंड्स, ज़रूर कंप्लीट वीडियो देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगी। और लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना, ताकि अगली वीडियो जब भी अपलोड हो तो आप लोगों तक नोटिफिकेशन पहुँच जाए।
और
तो चलिए शुरू करते हैं ईवीएस के सबसे इम्पॉर्टेंट टॉपिक से। सबसे पहले बात करेंगे ईवीएस के मेन सिक्स थीम्स के बारे में।
इन
सिक्स थीम्स के ऊपर क्वेश्चन बनता ही बनता है, मतलब आता ही है, चाहे कैसे भी घुमा फिरा के पूछ ले। मतलब ये समझ लो कि एक फ्री का नंबर है, बस आपको एक बार अच्छे से इसको पढ़ना है, इसको अच्छे तरीके से रिवीजन करना है। तो ये आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये ईवीएस की मेन सिक्स थीम्स है, जिनकी सब थीम्स हैं और इन्हीं सब थीम्स के ऊपर टॉपिक्स बनाए जाते हैं। और ईवीएस में Environmental Studies में प्राइमरी लेवल पर सब थीम्स से टॉपिक्स पढ़ाए जाते हैं।
इन
आप लोग जैसे कि जानते हैं, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ क्लास में ईवीएस की बुक्स आती है। तो मान लीजिए कि पूरा ईवीएस इन्हीं थीम्स के चारों चारों तरफ घूमता है। तो चलिए अगर बात कर लें हम फैमिली और फ्रेंड्स के बारे में, मतलब पहले थीम के बारे में, तो फैमिली और फ्रेंड्स बहुत ज़रूरी होते हैं लाइफ में, इनके बगैर काम नहीं चलता है ना। आप फैमिली में जन्म लेते हैं, उसके बाद आप दोस्त बनाते हैं। अब फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में हो, सर्वाइव कर रहे हो, लेकिन भाई खाना भी तो चाहिए। मतलब सेकंड थीम हमारी आ जाती है फूड। अब खाना खा लिया, खाना खाने के बाद में क्या भाई पानी भी तो पीना है, खाना खा लिया अब पानी पीना है, तो हमारी थर्ड थीम आ जाती है वाटर। फिर आप अपनी फैमिली के साथ में रह रहे हैं, कहाँ रह रहे हैं, शेल्टर में रह रहे हैं ना, घर में रह रहे हैं ना, तो हमारी फोर्थ थीम है शेल्टर। अब फिफ्थ थीम के बारे में बात कर ले। अब आप लोग घर में रह रहे हो, कभी ना कभी बोर तो हो ही जाओगे ना, तो कहीं ना कहीं घूमने का ज़रूर मन करेगा, चाहे परिवार वालों के साथ या दोस्तों के साथ में। तो हमारी थीम कौन सी है, ट्रैवल।
थ्री फोर
लॉकडाउन का, लॉकडाउन में कितना बोर हुए हो, इससे अच्छा एग्जाम्पल कोई नहीं है, आप लोगों को अच्छे तरीके से याद भी रहेगा। सिक्स थीम है things we make and do. अब भाई फैमिली में जन्म ले लिया, खा लिया, पी लिया, घूम लिए, घर में रह लिए, अब भाई कुछ करना तो है लाइफ में, कुछ प्रोफेशन, कुछ फील्ड में जॉब वगैरह भी तो करनी है। तो वो चीज़ें things we make and do, जो इंसान अपनी ज़िंदगी को चलाने के लिए, अपना गुजर बसर करने के लिए काम करता है, वो चीज़ें, ठीक है। तो ये थी ईवीएस की सिक्स मेन थीम्स। क्लियर है? क्लियर होनी चाहिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट थीम्स हैं यार, आपको आनी ही चाहिए, क्योंकि इस पर लगाया गया ध्यान ना, इस पर लगाई गई आपकी समझ आपके दो तीन नंबर आप लोगों को दे के ही जाएंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एज इट इज़ क्वेश्चन पूछे जाते हैं या फिर थोड़ा बहुत घुमा फिरा के पूछ लेगा आप लोगों को कंफ्यूज करने के लिए, लेकिन आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना। बस चीज़ें क्लियर ना हो तो एक दो बार दोबारा रिपीट करके सुन सकते हैं।
चलो बढ़ जाते हैं अब सब थीम्स के ऊपर। लेकिन यार मैं पहले क्लियर कर दूँ आप लोगों को, अगर आप लोगों के सिक्स थीम्स क्लियर नहीं है तो आपको उनसे जो भी कंफ्यूजन है वो पहले क्लियर कर लेना इस पर बढ़ने से फिर से आप लोगों को एक बार रिवीजन करवा देती हूँ कि आप लोगों ने फैमिली और फ्रेंड्स में जन्म लिया है, उसके बाद में आप सर्वाइव करेंगे तो खाना ज़रूर खाएँगे, खाना खा लिया तो आप लोग थर्ड हमारी थीम है वाटर ज़रूर पियेंगे, फिर अपनी फैमिली के साथ कहीं तो रह रहे हो ना, शेल्टर आ गया।
पहले।
आप घर में रहते रहते बोर हो जाओगे तो कहीं घूमने तो जाओगे ना, ट्रैवल आ गया।
ट्रैवल फिर
कुछ ना कुछ काम तो ज़रूर करोगे अपनी ज़िंदगी बसर करने के लिए, कुछ कमाने के लिए, कुछ भी चीज़ें करने के लिए, कुछ चीज़ें करोगे तो things we make and do. तो सब थीम्स की कहानी कुछ इस तरीके से है, जो आपकी मेन सिक्स थीम्स हैं, उनकी जो पहली दो थीम्स हैं, पहली फैमिली और फ्रेंड्स, दूसरी फ़ूड, उनकी सब थीम्स है, बाकी किसी की सब थीम्स नहीं है, इसलिए इजीली याद हो जाएगा, कोई टेंशन की बात नहीं है। तो पहली सब थीम, पहली थीम जो है हमारी वो है फैमिली एंड फ्रेंड्स। तो उसमें कौन कौन सी सब थीम्स आती हैं उनके बारे में देख लेते हैं। तो 1.1 है रिलेशनशिप्स, 1.2 है वर्क एंड प्ले, 1.3 है एनिमल, 1.4 है प्लांट्स। क्लियर है? और इन्हीं सब थीम्स से बनते हैं आप लोगों के जो ईवीएस की बुक होती है उनके टॉपिक्स, उनके चैप्टर्स। फैमिली एंड फ्रेंड्स क्या है, वो बोर्ड थीम है, और जो ये सब थीम्स हैं वो चार हैं, relationship, work and play, animal और प्लांट। तो चलिए अब देख लेते हैं दूसरी मेन थीम की सब थीम कौन कौन सी है। दूसरी मेन थीम कौन सी है? फैमिली फ्रेंड्स में जन्म लिया, उसके बाद क्या खाना है, हमने खाना खाना है, ठीक है, मतलब फूड। अब फूड की सब थीम क्या क्या है, पांच सब थीम है इसके अंदर। तो फैमिली फ्रेंड्स में कितनी थी, चार थी। फूड में कितनी है, पाँच है। 2.1 मतलब tasting, 2.2 digesting, 2.3 cooking, 2.4 preserving techniques, 2.5 farmers and hunger. इन सभी टॉपिक्स पे ईवीएस की बुक्स में चैप्टर्स हैं। आप लोगों को पता है टेस्टिंग के ऊपर है कि किस तरीके से हमने टेस्टिंग टू डाइजेस्टिंग का चैप्टर पढ़ा हुआ है। डाइजेस्टिंग का हमने देखा हुआ है कि किस तरीके से खाना पचता है, किस तरीके से ऑर्गन्स वर्क करते हैं। कुकिंग के ऊपर है किस तरीके से अलग अलग बैकग्राउंड में किस तरीके से खाना बनाया जाता है, अलग अलग राज्यों में किस तरीके से खाना बनाया जाता है, किस तरीके से कुकिंग स्टाइल है उन लोगों की। हमारा फिर नेक्स्ट आ जाता है प्रिजर्विंग टेक्निक्स, मतलब खाने को, सब्जी को किस तरीके से प्रिजर्व करके रखा जाता है। फार्मर्स और हंगर के लिए, मतलब फार्मर्स खेती कर रहे हैं लेकिन उसके बाद में भी वो भूखे रह रहे हैं और उनकी कितनी सारी परेशानियां हैं। बस इन्हीं मेन थीम्स की सब थीम्स ही आप थीम्स थी आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाएंगी। बस इन चीज़ों को आप एक दो बार रिपीट करके ज़रूर सुन लेना तो याद हो जाएगा। चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ जाते हैं, इंटीग्रेटेड Learning, मतलब एकीकृत अधिगम, मतलब एक चीज़ को दूसरी चीज़ के साथ जोड़कर सीखना और समझना। और थोड़ा सा क्लियर कर लेते हैं। The child look at the environment around him and her in a holistic manner and doesn't divide any topic into science and social science. मतलब जो बच्चा है वो अपने इन्वायरमेंट को, अपने पर्यावरण को पूरे हॉलिस्टिक मैनर में देखता है। जैसे कि हम लोगों ने कल क्वेश्चंस भी सॉल्व किए थे कि बच्चा कैसे अपने एनवायरनमेंट को देखता है, पूरे हॉलिस्टिक मैनर में देखता है, मतलब इंटीग्रेटेड तरीके से, एकीकृत रूप में देखता है। सिंपल भाषा में कहूँ तो ईवीएस में ही वो साइंस और सोशल साइंस की नॉलेज को ले लेता है, बिना किसी चीज़ों को कंपार्टमेंटलाइज्ड किए हुए। कि अगर वो कोई भी एग्जाम्पल देख रहा है तो वो ये नहीं बोलेगा कि ये तो साइंस का एग्जाम्पल है। कोई भी एक्सपेरिमेंट देखा कि यार ये तो साइंस है, या कोई भी ज्योग्राफी से रिलेटेड चीज़ देखकर ये बोलता है यार ये तो ज्योग्राफी है, वो पूरे एस्पेक्ट को हॉलिस्टिक मैनर में देखता है। वही इसका इन्वायरमेंट है और वहीं से वो चीज़ें सीखता है।
बच्चा
बच्चा सब्जेक्ट्स को हिस्सों में डिवाइड करके नहीं देखता, तो इसी को इंटीग्रेटेड Learning बोलते हैं, एकीकृत अधिगम बोलते हैं, ठीक है। जब एक सब्जेक्ट को दूसरे सब्जेक्ट की नॉलेज के साथ में एकीकृत करके जोड़ करके पढ़ाया जाता है तो वो एकीकृत मतलब इंटीग्रेटेड Learning होता है। चलिए अब देख लेते हैं सेकंड पॉइंट क्या कहता है। सेकंड पॉइंट कहता है कि ईवीएस सब्जेक्ट के अंदर फर्स्ट और सेकंड क्लास के अंदर ईवीएस की कोई बुक नहीं होती। ये बात तो हम भी जानते हैं कि फर्स्ट और सेकंड क्लास में ईवीएस, ईवीएस का सब्जेक्ट नहीं है, ईवीएस की कोई टेक्स्ट बुक नहीं है। पहली और दूसरी कक्षा में जो ईवीएस से रिलेटेड इश्यूज होते हैं या कंसेप्ट्स होते हैं वो लैंग्वेज और मैथमेटिक्स के थ्रू ही पढ़ाया जाता है। अब इससे ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि Learning का बोझ कम करने के लिए ऐसा किया जाता है क्या? तो ऐसा नहीं है। जो ईवीएस से रिलेटेड मुद्दे हैं, कॉन्सेप्ट, वो लैंग्वेज और मैथ्स में डाल दिए गए हैं, बस इतना ही हुआ है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आप लोगों को समझाऊं तो आप कोई भी पोयम पढ़ाते हैं बच्चों को, तो बच्चे उसके अंदर चंद्रमा के बारे में, मून के बारे में समझ रहे हैं, तो क्या हो गया, पोयम हो गई हमारी लैंग्वेज, और जो मून हो गया वो हो गया ईवीएस से इंक्लूडेड। तो अब क्लियर है। चलिए अब समझ लेते हैं सीसीई को। सीसीई क्या है? कॉन्टिन्यू एंड कॉम्प्रिहेंसिव असेसमेंट, मतलब सतत एंड व्यापक मूल्यांकन, इंटीग्रेटेड Learning. और ये सीसीई बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके ईवीएस में भी और अदर सब्जेक्ट्स में भी आपकी हेल्प करेंगे। तो देख लेते हैं, evaluation of course should be a continuous process and the child should be assessed as she and he ask question, observes real situation, environment, draws, discuss in groups.
Observe
तो इवैल्यूएशन का मतलब होता है मूल्यांकन, और इससे एक से दो क्वेश्चन ज़रूर बन जाते हैं हर सब्जेक्ट के अंदर। तो ये बोल रहा है कि जो इवैल्यूएशन है ना बच्चे का, वो कंटिन्यू होना चाहिए, कंटिन्यू प्रोसेस में होना चाहिए।
कॉन्टिन्यू
ये नहीं एक, एक दो दिन उसका सारे बर्डन दे दिए, उसके ऊपर टेस्ट ले लिए उसकी और बात ख़त्म। ये कंटिन्यू प्रोसेस होना चाहिए।
अब आप
आपके माइंड में क्वेश्चन चल रहा होगा कि कंटिन्यू प्रोसेस में कैसे असेस कर सकते हैं बच्चों को, तो आप कोई भी एक्टिविटी को लेकर बच्चों के साथ क्वेश्चनिंग कर सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं बच्चों को किसी भी चीज़ को लेके कि वो किस तरीके से चीज़ों को डील कर पा रहा है, कुछ उसकी समझ किस तरीके तरीके से चीज़ों को लेकर उसकी समझ बन रही है, कुछ भी उसकी समझ के हिसाब से, उसके एक्सपीरियंस के हिसाब से आप कुछ भी चीज़ें उससे ड्रॉ करवा सकते हैं।
किस और वो एक्स
आप कह सकते हैं कि कार कैसे दिखती है या ट्रेन कैसे दिखती है, तो उसको ड्रॉ करो, तो वो अपनी समझ से उस चीज़ों को ड्रॉ करेगा और उसके साथ में डिस्कशन कर सकते हैं, ग्रुप डिस्कशन कर सकते हैं।
पानी
बच्चों से पूछ सकते हैं कि भाई पानी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारी लाइफ के लिए, हमारे जीवन के लिए पानी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप बताइए कि पानी को कैसे सेव किया जा सकता है, तो वो डिस्कशन करेंगे आपस में। आप रियल ऑब्जर्व को ऑब्जर्व करवाने के लिए फील्ड ट्रिप पे ले जा सकते हैं बच्चों को, रियल चीज़ों से, रियल सिचुएशन से आप डील करवा सकते हैं ताकि उनकी अंडरस्टैंडिंग और सोच में डेवलपमेंट हो।
चीज़ों किसी भी चीज़ को लेकर
ऑल राइट, तो ये थे आपके EVS exam से रिलेटेड इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आपकी एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और शेयर ज़रूर कर देना अपने दोस्तों में जो भी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं।
और आप।
आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। I will see you next time, until then keep learning, be happy always, believe yourself. Thank you so much, all the best.